Exercise 3.1 थर्ड चैप्टर चल रहा है, 3.1 मैं करवा चुका हूँ। आज हम 3.2 के क्वेश्चंस लेके आए हैं। आ, अगर आपको वीडियो में कोई भी पार्ट अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। और इसके बाद में हम लोग बिना कोई टाइम वेस्ट करे अपना काम शुरू करते हैं। हम पे चलते हैं और 3.2 का पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं, स्टार्ट करते हैं। From the part from the pair of linear equations in the following problems and find their solutions graphically. देखिए ग्राफिकली की बातें हम लोग फर्स्ट एक्सरसाइज में कर भी चुके हैं, अब फिर से इन्होंने ग्राफिकली का ही बात पूछी है। तो क्वेश्चन पहला हमारा ये कह रहा है कि जो भी हमें जो फॉलोइंग कंडीशन है उनको पढ़िए और ग्राफिकली उनका आंसर बताइए। तो पहली कंडीशन पढ़ते हैं। Ten students of class tenth took a part, uh, part in a mathematics quiz. If the number of the girls is four more than the number of boys, find the number of boys and girls who took part in the quiz. Hmm, कुछ ऐसा है कि किसी क्लास में टेन स्टूडेंट्स हैं और उसमें से कुछ बॉयज़ हैं और कुछ गर्ल्स हैं। अच्छा, कुछ बॉयज़ हैं और कुछ गर्ल्स हैं, दस हैं, तो मैं किसी को एक्स मानूंगा और किसी को वाई। तो मान लेते हैं, लेट कर लेते हैं, let the number of boys, the number of boys, number of boys let करता हूँ, तो नंबर ऑफ बॉयज़ हमारा वाई है और यही चीज़ नंबर ऑफ गर्ल्स भी लेट करता हूँ तो girls is equal to X है। अच्छा, कितने टोटल बच्चे कितने हैं? तो टोटल बच्चे हैं दस, तो मैं लिखूंगा condition x plus y is equal to ten. ये कंडीशन एक हो गई हमारी। कंडीशन हमें खुद बनानी पड़ेगी, कभी वो देंगे तो ग्राफिकली कैसे सॉल्व करते हैं बातें हम कर चुके हैं। अब उन्होंने नहीं दी तो कंडीशन दी, कंडीशन के अकॉर्डिंग हम पहले इक्वेशन बनाएंगे और इक्वेशन बनाने के बाद हम उसको ग्राफिकली सॉल्व करने का आ, काम करेंगे। तो अच्छा, दूसरी कंडीशन उन्होंने ये बोली है, if the number of girls is four more than the number of boys. भाई लड़कियां लड़कों से चार ज़्यादा हैं, लड़कियां यानी एक्स जो है ना, एक्स वाई से चार ज़्यादा हैं, तो वाई को इधर लाते ही x minus y is equal to four हो गया और ये कंडीशन टू हो गई। हमारे पास एक और दो कंडीशन आ गई। कंडीशन आने आने के बाद उन्होंने बोला इसको ग्राफिकली रिप्रेजेंट भी करें, तो हाँ ग्राफिकली दिखाएं इनको, फाइंड their solution. अच्छा, सोल्यूशन भी निकालना है, ग्राफिकली दिखाना ही नहीं है, सोल्यूशन भी निकालना है। तो कोई बात नहीं, हमने बताया था आपको जैसे ही हमें इक्वेशन मिल जाए हमें एक डिब्बा बनाना है, और डिब्बा बना लिया। डिब्बा बनाते ही, और ये डिब्बा इस वाले का है भैया, इस इक्वेशन का, तो हमें यहाँ पर एक्स लिखिए और यहाँ पे वाई लिखिए, और एक्स की जगह जैसे ही आप यहाँ जीरो पुट करेंगे तो एक्स जीरो हो गया। यहाँ ध्यान से देखना, ये जीरो हो गया तो वाई कितना, तो वाई हो गया, वाई हो गया टेन। और इस बार वाई जीरो करना है, वाई जीरो करते ही एक्स कितना हो गया, एक्स टेन हो गया। तो जीरो कामा टेन और टेन कामा जीरो हमारे पॉइंट आ गए इस इक्वेशन के अकॉर्डिंग। ये जीरो कामा टेन और दूसरा हो गया टेन कामा जीरो, ये हमारे पास दो पॉइंट आ गए। इसके अकॉर्डिंग भी देख लेते हैं भाई, ये कह रहा है कि इसका भी डिब्बा बनेगा। अच्छा, डिब्बा बनते ही हमारा जो है ये हमने एक्स लिया और इसका वाई लिया। हमें क्या करना है, इसको सबसे पहले एक्स को जीरो करना है। एक्स को जीरो करते ही एक वाई कितना आ गया, वाई आ गया माइनस का फोर। अच्छा, इस बार हम वाई को जीरो करना चाहते हैं, वाई को जीरो करते ही एक्स आ गया प्लस का फोर। यहाँ पे हमारे कोऑर्डिनेट मिलते हैं जीरो कामा माइनस फोर और फोर कामा जीरो, हमारे दो कोऑर्डिनेट यहाँ पे। इसकी हमें लाइन अलग खींचनी है और इसकी अलग खींचनी है graph पर। तो हमें graph पे इनकी लाइनें खींचनी है, जिसके लिए मैं आपको दिखा रहा हूँ कि हम ये इक्वेशन आप नोट कर लीजिए पहले एक बार, और नोट करने के बाद आप देखिए graph देखिएगा। चलो यहीं पे बनाते हैं, थोड़ा सा छोटा फिगर हो जाएगा लेकिन आपको दिखेगा, आप कोशिश करिएगा।
देखो भाई, यहाँ पर अगर मैं वन ले लूँ, टू ले लूँ, थ्री ले लूँ, फोर ले लूँ, फाइव ले लूँ, नहीं टेन तक जाना है ना तो ज़्यादा लंबा हो जाएगा। दो लेता हूँ, चार, छः, आठ और टेन, और ये हो गया ट्वेल्व। इधर भी माइनस का टू, माइनस का four, minus six, minus eight, minus ten. यहाँ पे लिया टू, फोर, सिक्स, एट और टेन। यहाँ पे लिया माइनस का two, minus four, minus six, minus eight और माइनस का टेन। ध्यान दीजिए, ये आप अपने जब Graph पेपर पे करेंगे तो आपको बहुत स्पष्ट आंसर आएगा। यहाँ पे भले ही आपको, क्योंकि मैं हाथ से बना रहा हूँ, ऊपर नीचे कुछ हो जाए। तो सबसे पहले इस लाइन को रिप्रेजेंट करते हैं इस Graph पर। जीरो कामा टेन चाहिए आपको, एक्स एक्सिस पे जाना नहीं है, इधर उधर ऊपर जाना है टेन। पहला पॉइंट हमारे पास जो है वो टेन का हमारा ये आ गया, ये हमारा पहला पॉइंट है। दूसरा है टेन कामा जीरो, यानी टेन हमें यहाँ पे मिल रहा है, ये हमारा दूसरा पॉइंट हुआ, और इनको मिला दीजिए। तो ये जो लाइन है ना, ये लाइन, इसका नाम क्या है, इसका नाम है ये, क्या लाइन नाम, x plus y is equal to ten. हमारे पास जो ये लाइन आई है वो ये वाली लाइन आ गई, ये वाली, ये वाली इक्वेशन की रिप्रेजेंट कर रही है, वो लाइन आ गई। अच्छा, दूसरी लाइन भी हमें इसमें करनी है, तो उसके कोऑर्डिनेट हमारे हैं zero comma minus four, zero comma minus four हमारे पास ये है पॉइंट, और फिर क्या है four comma zero, four comma zero हमारे पास ये है, और ये भी मैं मिलाऊंगा, और जैसे ही मैं इसको मिलाऊंगा तो एक आंसर हमें मिलेगा यहाँ पर। हमें पता है कि वही आंसर होता है जहाँ पर दोनों लाइनें इंटरसेक्ट करती हैं। अब ये जो पॉइंट है ना, ये आपको देखना होगा Graph पेपर पर, क्योंकि यहाँ से उतना पता क्लियर नहीं चलेगा ये कहाँ पर एक्स एक्सिस पर है और ये कहाँ पर नहीं है। तो मेरे ख्याल से, ख्याल क्या मतलब आपको एग्जैक्ट देखना पड़ेगा, इस सात, इस छः और, और आठ के बीच में लग रहा है, ये दो और तीन के बीच लग रहा है। तो ये कितना आंसर आएगा वो आपको Graph पेपर पे देखना पड़ेगा। सात और तीन, क्योंकि यहाँ पर आंसर सात और तीन है, हम एक बार चेक करे ले रहे हैं जरा। हमारे पास क्योंकि दो और तीन, दो और चार के बीच में है, यहाँ पे सात और ये बीच में है, तो होगा बीच में ही होगा ये। तो मैं दिखाता हूँ आपको आंसर चेक करके। अगर ध्यान दो, सात और तीन, सात माने ये आंसर है भैया, सोल्यूशन हमारा क्या आया, सोल्यूशन आया सेवन कामा थ्री, सेवन माने एक्स, एक्स और ये ऐसा होता है ना तो बाद वाला वाई होता है, तो तीन कामा तीन माने वाई। देखिए ध्यान दीजिए, ये है वाई, हमने क्या लेट करे थे नंबर ऑफ बॉयज, एक्स क्या लेट करे थे नंबर ऑफ गर्ल्स। उसने कहा था इन दोनों को जोड़कर दस होना चाहिए, तो क्या सात और तीन दस होता है? हाँ सर होता है, इसका मतलब ये सही है। अच्छा दूसरी कंडीशन क्या थी, लड़कियां लड़कों से चार ज़्यादा होनी चाहिए, लड़कियां माने एक्स लड़कों से चार यानी सात तीन से चार ज़्यादा होता है, इसका मतलब दूसरी भी कंडीशन सेटिस्फाई। तो हमारा ये आंसर हो गया। और ये हमने Graph से निकाला है, कोई भी मेथड नहीं लगाया। आपको पता है इसके चार मेथड होते हैं, सबसे पहले Graph होता है, हम सब्स्टिट्यूट करके भी निकाल सकते हैं, एलिमिनेशन भी करके निकाल सकते हैं, और क्रॉस प्रोडक्ट भी। क्रॉस प्रोडक्ट आपका कोर्स से हट चुका है, तो ये आप क्वेश्चन इसको नोट कर लीजिए और हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। फर्स्ट का ही सेकंड पार्ट है, मैं हटाता हूँ फटाफट और दूसरा क्वेश्चन करके दिखाता हूँ आपको। क्या Graph आ रहा है पूरा? सेकंड पार्ट देखते हैं क्वेश्चन का। सेकंड पार्ट हमारे पास है, मैं पढ़ रहा हूँ, पहले कंडीशन पढ़ रहा हूँ। Five pencil and seven pens together cost fifty, where seven pencils and five pens together the cost of forty six, find the cost of the pen and pencils.
पहले
कॉस्ट को लेट कर लेते हैं। The cost of the cost of pencil पहले मानेंगे है ना, पेंसिल की हमने कास्ट एक्स मानी है और ध्यान दीजिए मैं पेन की मान रहा हूँ वाई। अच्छा, ये अगर हमने मान ली तो पहली कंडीशन है पाँच पेंसिल हैं और सात पेन है, तो पाँच पेंसिल हैं, ध्यान दीजिए पाँच पेंसिल हैं, पाँच पेंसिल है तो एक पेंसिल मिलती है एक्स रुपए की, तो पाँच पेंसिल कितने की मिलेंगी, फाइव एक्स रुपए की। सात पेन है तो एक पेन में है वाई रुपए का, तो सात पेन कितने को गए, सात वाई रुपए के। ये मिलके हमसे रुपए खर्च हो रहे हैं पचास, तो ये कंडीशन हमारी एक बन गई। दूसरी कंडीशन के लिए पढ़ते हैं, इस बार उन्होंने बोला है कि सात पेंसिल और पाँच पेन फोर्टी सिक्स रुपए के मिलते हैं। सात पेंसिल हैं तो एक पेंसिल एक्स रुपए की है तो सात पेंसिल कितने की हो गई, सेवन एक्स रुपए की। और एक पेन वाई रुपए का है तो पाँच पेन कितने का हो गए, फाइव वाई रुपए के हो गए। और ये मिलके फोर्टी सिक्स रुपए खर्च होते हैं। ये दूसरी कंडीशन हो गई। हमारा काम पहला यही होना चाहिए कि हम दो चीज़ों को, टू वेरिएबल चल रहा है, दो चीज़ों को अलग अलग मानेंगे, एक्स और वाई मान लो, कुछ भी मान लो, फिर उनके अकॉर्डिंग कंडीशन पढ़ेंगे और उसको ध्यान से पढ़ के हम कंडीशन बनाएंगे। अगर हमारे पास कंडीशन आ गई तो फिर अब हमारा काम हो गया, इसको सॉल्व सॉल्व करना है। Graph मेथड थोड़ा सा भले ही आपको बड़ा लगेगा, आसान होता है, लेकिन और आप देखेंगे मेथड मैथमेटिकली बहुत बढ़िया है, इसमें एक्स वाई की वैल्यू बड़ा आराम से निकलेगी। चलिए हम तो फिलहाल Graph से कर रहे हैं क्योंकि इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें एक बॉक्स खींचना ही खींचना है। बॉक्स खींच लिया, जो भी बात हो रही है इस कंडीशन की हो रही है, देखिए मैंने निशान लगा दिया है। अच्छा, फिर हो गया एक्स और ये हो गया वाई। क्या करते हैं, पहले एक्स को जीरो लेते हैं, किसी को भी ले लो पहले, पहले बाद कुछ नहीं होता। एक्स को जीरो लेते हैं, एक्स को जीरो लेते हैं, ये जीरो हो गया। अच्छा, वाई कितना हो गया, वाई हो गया फिफ्टी अपॉन सेवन, ये हो गया फिफ्टी अपॉन सेवन। अच्छा, फिर हमने क्या करना है, वाई को जीरो लेना है, वाई जीरो लेते ही ये हो गया फाइव नीचे जगह है ना, तो ये हो गया टेन। और ये हमारे कोऑर्डिनेट जो आए हैं वो zero comma fifty upon seven और दूसरा आया टेन कामा ज़ीरो और फिफ्टी अपॉन सेवन। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं दूसरा वाला, ये दूसरी क्वेश्चन का क्या हिसाब किताब बनता है। तो दूसरी का भी मैं टेबल बनाने जा रहा हूँ और दूसरी की टेबल जब हम बनाएंगे तो देखें आप गौर से, हमने यहाँ पर एक्स लिखना होता है, यहाँ पे वाई लिखना होता है, और जैसे कि एज यूजुअल हमेशा करते हैं, सबसे पहले एक्स को जीरो ले लो, एक्स जीरो ले लेते ही ये खत्म हो गया, जीरो हो गया, और फाइव नीचे आया तो forty six upon five, forty six upon five, ये रिप्रेजेंट करना होगा भाई हमें उसके Graph पे। अच्छा, दूसरा क्या करना है, हमें वाई जीरो लेना है, वाई जीरो ले लिया मैंने, ये जीरो, सात नीचे आ गया तो फोर्टी सिक्स अपॉन सेवन, ये हमारा दूसरा Graph आ गया भाई। अच्छा, अब हमारा बात आती है इसका सोल्यूशन निकालने की। तो जब हम इसका सोल्यूशन निकालने की बात करेंगे तो हमारे पास कोऑर्डिनेट तो हमें कोऑर्डिनेट तो हमें मिल ही गए हैं, तो कोऑर्डिनेट मिल गए, उन्हें हमें रिप्रेजेंट रिप्रेजेंट करना है।
देखो भाई, करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं, मैं Graph ड्रॉ करता हूँ, आप लोग ध्यान से देखिएगा कि क्या करते हैं। फिर से मुझे सोल्यूशन की रिक्वायरमेंट है और यहाँ पर मैक्सिमम हमारा सात दस तक जा रहा है, तो मैं फिर से दो चार छः आठ और दस सेलेक्ट करता हूँ, ऐसे करके मानता हूँ यूनिट। दो हो गया, चार हो गया, छः हो गया, आठ हो गया और ये टेन हो गया भाई। और ऊपर भी हम ऐसे कर ले रहे हैं, दो चार छः आठ और दस, नीचे भी कर ले रहे हैं दो माइनस दो माइनस चार माइनस छः माइनस आठ और माइनस का टेन। अच्छा, पहली ये वाली लाइन रिप्रेजेंट करती है, करनी है जिसके हमारे पास ये कोऑर्डिनेट पड़े हुए हैं zero comma fifty upon seven, ये फोर्टी नाइन मतलब सात सात सेवन पॉइंट समथिंग है, सेवन पॉइंट वन है, तो ये जीरो यानी एक्स पे तो चलना ही नहीं है, ऊपर हमें जाना है सेवन पॉइंट वन, तो छः ये है, सात बीच में पड़ेगा, उससे जरा सा ऊपर कहीं यहाँ पर पॉइंट होगा भाई। ये स-, ये हो गया फिफ्टी अपॉन सेवन का, ये हो गया हमारा पॉइंट फिफ्टी अपॉन सेवन का। दूसरा पॉइंट देखना है तो ये है टेन कामा ज़ीरो, यानी कि यहाँ पे आए टेन, ऊपर नीचे जाना नहीं है, जीरो है, और हमारी जो लाइन आई है ना, ये लाइन ये रिप्रेजेंट कर गई हमारी इस इक्वेशन को, इस इक्वेशन को। अच्छा, ये वाली लाइन का देखते हैं, ये वाली इक्वेशन कंडीशन का देखते हैं। इस वाली कंडीशन की हमारे पास ये पॉइंट पड़े हुए हैं जो zero comma forty five, forty six upon five है, तो जीरो पहले तो हमारे zero comma forty six upon five, नौ, नौ पॉइंट समथिंग है, ये नाइन पॉइंट टू है, तो ये जीरो माने एक्स पे तो चलना ही नहीं है, ऊपर जाना है नौ पॉइंट दो पर, यानी कि आठ से थोड़ा ऊपर नौ मिलेगा और उसके जरा सा ऊपर ये नाइन पॉइंट टू मिल जाएगा भैया। ये हो गया हमारा नाइन पॉइंट टू। और दूसरा है जीरो मतलब फोर्टी सिक्स अपॉन सेवन, यानी कि छः सात छंग बयालीस, यानी सिक्स पॉइंट समथिंग आएगा। अच्छा सिक्स पॉइंट फोर, अच्छा six point four comma zero, six point four x axis पे देखो सिक्स पॉइंट फोर, यानी यहाँ पर बिल्कुल सात, मतलब ये सात तो बीच में है, छः और सात के बीच में यहाँ पर, और फिर दूसरा क्या जीरो है, तो हमारा एक पॉइंट ये हो गया, एक ये हो गया, और इनको भी मिला दें, और इनको मिलाएंगे तो यहाँ कहीं पर इंटरसेक्ट मिलेगा, इंटरसेक्ट पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन मिलेगा, यहाँ पर इंटरसेक्ट करेगा। ये पॉइंट आपको Graph से देखने होंगे कि एक्स कितना है और वाई कितना है, वही हमारा सोल्यूशन होने वाला है, वही हमारा आंसर होने वाला है। और ये कह रहे हैं कि अगर मैं थोड़ा सा हिसाब भी लगाऊँ ना कि यहाँ पर क्या कंडीशन अगर मैं रख दूँ तो हमारा सेटिस्फाई करेगा, तो मतलब अब मैं Graph से नहीं देख सकता ना, एग्जैक्ट वैल्यू चाहिए ना हमें, तो यहाँ पर ऐसे तो मैं अंदाज़ा लगा सकता हूँ दो और तीन में कहीं पर तीन होगा, और यहाँ पर मेरा चार और छः के बीच में अगर देखा जाए तो पाँच हो सकता है। क्यों हो सकता है? क्योंकि अगर मेरा ये तीन हो गया ना तो तिपच पंद्रह और सात पंचे पैंतीस, पंद्रह पचास, ठीक है। मैं कंडीशन को वेरीफाई कर रहा हूँ भाई, आपको ये जो आंसर है ना वो यहाँ पे रख करके ये देना भी चाहिए। अब जैसे मैंने तीन और पाँच, तीन सत्ते इक्कीस, इक्कीस और पच्चीस, इक्कीस और पच्चीस छियालीस, यानी यही हमारा सोल्यूशन होगा। हमारा जो रिक्वायर्ड सोल्यूशन है, मैं यहाँ पे लिखे दे रहा हूँ, जो रिक्वायर्ड आंसर है, रिक्वायर्ड सोल्यूशन है, वो हमारा थ्री कामा फाइव है। अब थ्री कामा फाइव क्या होता है आपको तो लिखना पड़ेगा ना, द कॉस्ट ऑफ पेंसिल आपको लिखना पड़ेगा। यहाँ पर क्या आया, cost of pencil, cost of pencil क्या आई, कॉस्ट ऑफ पेंसिल आई है तीन रुपये, एक्स मानी थी ना तीन रुपये। कॉस्ट ऑफ पेन क्या आया, पेन आपका आया कितने का, पाँच रुपये का। ध्यान दीजिए, फिर से एक बार वेरीफाई करते हैं। उन्होंने बोला था पाँच पेंसिल, पाँच पेंसिल और सात पेन, पचास रुपये खर्च होते हैं। तो कितनी है, पाँच पेंसिल है, पंद्रह रुपये ये हो गए, और आपका सात पेंसिल है, सात पचे पैंतीस रुपये ये हो गए, देखो पचास रुपये आ गए। आंसर सोल्यूशन आपको वेरीफाई हो रहा है। दूसरे में उन्होंने बोला था कि अगर हम सात पेंसिल लें तो सात पेंसिल इक्कीस रुपये की हो गई तीन के हिसाब से, अब पाँच पेन हमारे हो गए पच्चीस रुपये, इक्कीस पच्चीस छियालीस होता है। हमारा आंसर बिल्कुल सही है। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। आप graph देख लीजिएगा ध्यान से। मैं क्वेश्चन हटाता हूँ, अगले क्वेश्चन की तरफ चलता हूँ। आप नोट कर लीजिएगा, वीडियो को पॉज कर लीजिएगा, फिर नोट कर लीजिएगा। अच्छा भाई, सेकंड पार्ट हमारा है, सेकंड पार्ट हमारा कह रहा है, उम, अच्छा ये चीज़ है, On comparing the ratios ये find the whether the lines representing the following pair of linear equations at a point and parallel and consistent। अच्छा ठीक है बेटा, आंसर बताइएगा, देर ना करिएगा। जैसे क्वेश्चन नंबर टू का फर्स्ट पार्ट है और बहुत अब थोड़ा सा तेज स्पीड बढ़ाएंगे ना, और ये लिखा हुआ है five x minus four y plus eight is equal to zero है ना, और ये लिखा हुआ है seven x plus six y minus nine is equal to zero. अच्छा, a one b one c one आपको पता है ना, इसे हम कंपेयर करेंगे a x plus b y और प्लस सी से। तो पहली कंडीशन के लिए जो भी होगा ना हमारा a one b one c one कहलाएगा, और दूसरी के लिए यही ए टू हो जाएगा, यही बी टू हो जाएगा और यही सी टू हो जाएगा। जल्दी जल्दी करवाइए। कंडीशन कौन सी, यानी a one upon a two चाहिए, यानी फाइव अपॉन सेवन चाहिए, और फिर क्या चाहिए, माइनस फोर अपॉन सिक्स है, और फिर हमारा एट अपॉन माइनस नाइन है। अच्छा बताओ, क्या ये इसके बराबर है? नहीं, नॉट इक्वल टू। क्या ये इसके बराबर है? नहीं, नॉट इक्वल टू। अच्छा, ये जो फोर अपॉन सिक्स है, इससे कभी हिसाब ना लगाइएगा, एक्चुअल में ये टू अपॉन थ्री देखिएगा फिर आप हिसाब लगाइएगा, लेकिन फिर भी बराबर नहीं है। जब तीनों बराबर नहीं होती है तो इस, अ, कैसी होती हैं लाइनें हमारी, इंटरसेक्टिंग होती हैं, और इंटरसेक्टिंग लाइनें हैं तो हम क्या क्या उसको बोल सकते हैं, लाइनें कैसी हो गई, इंटरसेक्टिंग हो गई, तो कितने सोल्यूशन, एक सोल्यूशन, तो हम लिख देंगे कितने सोल्यूशन है इसके, यूनिक सोल्यूशन, यूनिक सोल्यूशन है भैया। या लाइनें कैसी बोली जाएंगी, इंटरसेक्टिंग लाइनें बोली जाएंगी। अ, काम हो गया। अगला सेकंड पार्ट उठाते हैं।
अरे हमें यही बताना है यूनिक सोल्यूशन है या फिर पैरेलल है या कोइंसिडेंट है। चलिए दूसरा पार्ट इसका बहुत जल्दी जल्दी करते हैं, सारे पार्ट करूंगा भी नहीं, दो पार्ट कर रहा हूँ, तीसरा आपके लिए छोड़ दूंगा। नाइन एक्स और प्लस थ्री वाई और plus twelve is equal to zero है, और आपका हो गया eighteen x plus six y और plus twenty four is equal to zero. जल्दी से देखते हैं, ये अपॉन ये नाइन अपॉन एट्टीन, फिर क्या करना है थ्री अपॉन सिक्स, फिर क्या करना है ट्वेल्व अपॉन ट्वेंटी फोर। अच्छा क्या इक्वल लगा दूं, क्या ये दोनों बराबर हैं? हाँ हाँ हैं। कैसे बराबर हैं? क्योंकि ये वन अपॉन टू इसको देखें और इसको भी वन अपॉन टू देखें, क्या one upon two one upon two बराबर होता है? और ये भी वन अपॉन टू देखें, हाँ बराबर होता है, क्योंकि one upon two is equal to one upon two is equal to one upon two है ये, और ये तीन, ये सभी बराबर हैं, और ये सभी बराबर हैं तो क्या होता था, लाइनें कैसी होती थी, तो आप लिखिएगा कोइंसिडेंट लाइन्स हैं। कोइंसिडेंट लाइन है मतलब बहुत सारे इनफाइनाइट सोल्यूशन होंगे, तो आप इसमें लिखिए जो पूछा है उसके हिसाब से लिखिएगा कोइंसिडेंट लाइन्स, है ना। लेकिन आप वो पूछने का ऑप्शन में ये भी पूछ सकते हैं ना आपके इसमें कितने सोल्यूशन है, तो आप कहिएगा नंबर ऑफ इनफाइनाइट सोल्यूशन है। सर बहुत सारे सोल्यूशन है इसमें, और बस दो पार्ट हैं, आप तीसरा अपने आप चेक करें। क्वेश्चन नंबर मैं चल रहा हूँ थर्ड की तरफ। तीसरा क्वेश्चन आपसे ये कहा जा रहा है, फिर से वही बात है, इन्होंने पाँच छः पार्ट दे दिए हैं और पूछा है कि इसमें कौन सा कंसिस्टेंट है और कौन सा इनकंसिस्टेंट है। अच्छा दिखाते हैं आपको फिर से। अरे कुछ नहीं, वही कंडीशन काम करेंगी भैया, वही कंडीशन काम करेंगी। कंसिस्टेंट कौन होते हैं और इनकंसिस्टेंट कौन होते हैं वो थोड़ा सा समझिए बस, ज़्यादा नहीं। हम्म, मैं क्वेश्चन सीधे उठाऊंगा और उससे आपको बताता चलूँगा। पहला है three x plus two y is equal to five, और इसी की दूसरी कंडीशन दी हुई है two x minus three y is equal to seven. अच्छा कंसिस्टेंट वो होते हैं जिनके कोई ना कोई सोल्यूशन जरूर हो, मतलब इनफाइनाइट हो वो भी चलेगा और यूनिक हो वो भी चलेगा, और सोल्यूशन ही ना हो, पैरेलल लाइन हो तो इनकंसिस्टेंट, बस इतना ध्यान रखिएगा। सिर्फ एक कंडीशन है जो इनकंसिस्टेंट होगी, बाकी कंसिस्टेंट ही होगा। चलिए यहाँ पर आप कंडीशन चेक करें तो क्या थ्री अपॉन टू, फिर क्या टू अपॉन माइनस थ्री, फिर क्या फाइव अपॉन सेवन, क्या तीनों बराबर हैं? नहीं है, तीनों बराबर नहीं है तो यूनिक सोल्यूशन होता है, एक जगह पर पॉइंट कट कर रही होगी ये इक्वेशन, तो इसका मतलब यूनिक सोल्यूशन है। यूनिक सोल्यूशन माने एक आंसर है, एक आंसर है माने कंसिस्टेंट हो गया। क्या हो गया? कंसिस्टेंट। ज़्यादा दिमाग लगाना नहीं है, इतना करना है, है ना। अच्छा सेकंड पार्ट की तरफ देखते हैं। ये लिखा हुआ है two x minus three y is equal to eight, और दूसरा दिया हुआ है इसी का four x minus six y is equal to nine. फटाफट देख लेते हैं, ये है टू अपॉन फोर, ये है three upon minus three upon minus six और एट अपॉन नाइन। बोले क्या ये दोनों बराबर हैं? हाँ, क्योंकि वन अपॉन टू है, क्योंकि ये भी वन अपॉन टू है। क्या ये बराबर है? नहीं, ये बराबर नहीं है, और नहीं बराबर है तो लाइनें कैसे हो गई? पैरेलल हो गई, या फिर कोई भी इनका सोल्यूशन नहीं होगा, नो सोल्यूशन है। और जब कोई नो सोल्यूशन होता है तो फंक-, तो जो लाइनें हैं ना, ये लाइनें, ये इक्वेशन, ये कंडीशन, ये इनकंसिस्टेंट हो जाती हैं। कैसी हो जाती हैं? इनकंसिस्टेंट हो जाती हैं। मैं लिख दे रहा हूँ इनकंसिस्टेंट। ये कैसी हो गई लाइनें? इनकंसिस्टेंट। अच्छा इनकंसिस्टेंट हो गई ना दूसरी। अच्छा, जो आगे के पार्ट हैं उसमें आपको आ, क्या करना है, ये करना है कि आपको ये चेक कर लेना है। और अगर आपकी लाइन में दो, कहने का मतलब है अगर पैरेलल है तो इनकंसिस्टेंट, अदरवाइज सब कंसिस्टेंट है। अगर दो लाइनें पैरेलल आती हैं यानी उनका कोई आंसर आता ही नहीं, कि जैसे ये पैरेलल है इसका कोई आंसर नहीं आ सकता, तो फिर हमने इनकंसिस्टेंट लिखा। और जब आपकी सभी बराबर हैं यानी एक इंटरसेक्टिंग पॉइंट है तो भी कंसिस्टेंट, और जब एक से ज़्यादा आपके आंसर मिल रहे हो, इनफाइनाइट आंसर मिल रहे हो, तब भी कंसिस्टेंट ही लिखिएगा, अदरवाइज सब इनकंसिस्टेंट लिखिएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री हमारा।